आप इंडियन Navy, Airforce, NDA या फिर किसी भी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी अनअकैडमी प्लस को ज्वाइन कर सकते हैं। सिंपल दोस्तों, आपको प्रोमो कोड यूज़ करना है INDIAN, और जब भी आप अनअकैडमी प्लस को ज्वाइन करें INDIAN प्रोमो कोड लगाइएगा और इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट जो है मिल जाएगा। दोस्तों आप सभी के लिए एक और बड़ी खुशखबरी की बात आ चुकी है। अनअकैडमी दोस्तों चैंपियनशिप लीग लेकर आ रहा है NDA, Airforce X and Y, Navy, M R S S R, double A के लिए, जिसमें दोस्तों आप जो है बहुत ही बड़ा इनाम जीत सकते हो। ये जो चैंपियनशिप है ये उनतीस नवंबर को होगी दोस्तों, संडे के संडे को सुबह के ग्यारह बजे। यहाँ पर अगर आप रैंक लेके आते हैं दोस्तों एक, तो आपको पंद्रह हज़ार का अमेजोन वाउचर मिलेगा, साथ ही साथ दोस्तों नौ दस हज़ार रुपये की आपको एक साल की सब्सक्रिप्शन भी बिल्कुल फ्री मिलेगा। सो कुल मिला के दोस्तों आपको बाईस तेईस हज़ार जो है मिल रहे हैं एक रैंक लेके आने पे। अगर आपकी रैंक दोस्तों चार से दस आती है तो आपको पाँच हज़ार अमेजोन का वाउचर और छः महीने का सब्सक्रिप्शन मिलेगा। रैंक दो अगर आपकी आती है दोस्तों तो आपको दस हज़ार का अमेजोन वाउचर और एक साल का सब्सक्रिप्शन। ग्यारह से लेके बीस अगर आपकी रैंक आती है तो तीन हज़ार का अमेजोन वाउचर और तीन महीने का सब्सक्रिप्शन। और अगर आपकी रैंक तीन आती है तो साढ़े सात हज़ार रुपये का अमेजोन वाउचर और एक साल का सब्सक्रिप्शन दिया जाएगा। दोस्तों इसके लिए आप बिल्कुल फ्री में एनरोल कर सकते हैं। एनरोल करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप हंड्रेड परसेंट फ्री जो है एनरोल कर सकते हैं। इसी प्रकार की ये चैंपियनशिप लीग है दोस्तों जो कि C D S, AFCAT और CAPF के लिए है। ये भी उनतीस नवंबर को संडे को होने वाली है और इसके लिए भी आप जो है फ्री में एनरोल कर सकते हो। दोनों को एनरोल करने के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं।
सकते हो मैं इंडियन एयरफोर्स की Official Website airman selection dot C D S C dot in पर हूँ और अब जो है साइट बिल्कुल अच्छे से वर्क कर रही है। मैं यहाँ पर आपको रिफ्रेश करके भी दिखा देता हूँ। दोस्तों अब मैं आपको Step By Step बताने वाला हूँ कि किस प्रकार आपको अपना रिजल्ट चेक करना है। मुझे पता है मैक्सिमम कैंडिडेट ने अपना रिजल्ट चेक कर लिया है, फिर भी दोस्तों अब साइट अच्छे से वर्क कर रही है तो मैं एक बार दोबारा से बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, क्लियरली यहाँ पे बता दिया गया है कि जो रिजल्ट है आपका स्टार ऑनलाइन एग्जाम जो कि इंटेक जीरो टू स्लैश दो हज़ार इक्कीस के लिए है वो कैंडिडेट लॉगिन पर जो है बता दिया गया है, वो कैंडिडेट लॉगिन पर जो है अपलोड कर दिया गया है। और फेज़ टू के जो एडमिट कार्ड है दोस्तों वो भी जो है अवेलेबल हो चुके हैं डाउनलोड करने के लिए। सो यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर क्या बताया हुआ दोस्तों, display list of candidate shortlisted phase two is available under candidate tab. Shortlisted candidate for phase two intake zero two slash दो हज़ार इक्कीस phase two admit card will also be mailed to the on the registered email ID of the shortlisted candidate. मतलब जो एडमिट कार्ड है दोस्तों फेज़ टू के, वो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को ईमेल के थ्रू भी बता दिए गए हैं। सो यहाँ पर आप जो है क्लियरली देख सकते हो। सो दोस्तों आपको पता है कि फेज़ टू जो है जनवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार आपको अपना जो है लॉगिन आईडी से अपना जो है एडमिट कार्ड निकालना है फ़ेज़ टू का। सो सबसे यहाँ पर दोस्तों आपको कैंडिडेट पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करना है दोस्तों। लॉगिन पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपके सामने आपको अपनी एक वैलिड ईमेल आईडी एंटर करनी है। यहाँ पर आपको पासवर्ड एंटर करना है। यहाँ पर जो एक कैप्चा है ये सेम टू सेम जो कैप्चा है ये आपको एंटर कर देना है। उसके बाद जैसे ही आप एंटर करोगे तो साइन इन कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल के लिए दोस्तों, अगर आपके पास पासवर्ड नहीं है, बाई चांस आप पासवर्ड भूल गए हो, तो यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड करना है। सिंपल अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है। जो सीक्रेट क्वेश्चन आपने फॉर्म डालते वक्त या फिर रजिस्ट्रेशन बनाते वक्त एंटर किया था वही सेम टू सेम आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। सो यहाँ पर जो भी आपने एंटर किया था वो एंटर कर देना। उसके बाद ये जो कैप्चा आपको दिख रहा है ये सेम टू सेम यहाँ पे एंटर करना है और सिंपल सबमिट कर देना है और आपकी जो ईमेल है वहाँ पर आपको पासवर्ड मिल जाएगा। सो इस प्रकार आप जो है अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हो। तो दोस्तों वहां से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ आपको ईमेल के थ्रू भी बता दिया गया है कि आप अपना एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड कर सकते हो। सो दोस्तों साइट अच्छे से वर्क कर ली है, कर रही है। जो भी जिन्होंने भी अप्लाई नहीं किया है सो अप्लाई कर दीजिएगा। और एक और बात दोस्तों, आज आप सभी को पता है कि ओपन रैली के लिए भी जो है रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहे हैं। आप सभी को पता है आज यानी सत्ताईस जनवरी से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे और लास्ट डेट रखी गई है भाई अट्ठाईस अट्ठाईस नवंबर, सॉरी सत्ताईस नवंबर से स्टार्ट होंगे और 28 नवंबर जो है रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट रखी गई है। तो मैं step By Step एक वीडियो के माध्यम से आपको बता दूंगा कि दिल्ली के लिए भी आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर भी अगर आपका कोई डाउट हो तो मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a nice day. जय हिंद, जय भारत।